Hello everyone, I am Manisha, welcome to Upward Study. तो आज है 7 सितंबर। 7 सितंबर के सभी इंपॉर्टेंट Top 10 MCQs मैं आपसे डिस्कस करने जा रही हूँ। यह है डेली Current Affairs की सीरीज़। तो इसमें मैं आपसे डिस्कस करती हूँ Current Affairs के इंपॉर्टेंट 10 MCQs डेली बेसिस पर। और यहाँ पर आपने क्या करना है, आपने लेक्चर को सुनने से पहले यानी आंसर को सुनने से पहले खुद अटेम्प्ट करना है और अपना स्कोर मुझे एंड में ज़रूर बताना है कि कितना आपने यहाँ पर स्कोर किया है। ओके, तो ये मैं इसी के साथ मैं आज का लेक्चर शुरू करती हूँ। तो पहला सवाल है कि which institution has release the report incident mortality morbidity and socio economic burden of snake bite in the country. तो किसने यहाँ पर इस चीज़ को बताया था कि snake bite is a major concern in the country. Uh, हमें यहाँ पर ऐसा लगता है कि हर एक स्नेक जो है वो जानलेवा हो सकता है, जबकि ऐसा नहीं है, क्योंकि लैक ऑफ अवेयरनेस है, बहुत से लोगों को चीज़ों को पता नहीं है। अगर किसी को स्नेक बाइट हो जाता है तो मुंह से डंक निकालने की वजह से भी कई सारे लोगों की जान खतरे में डल जाती है। तो ऐसी ऐसी चीज़ें यहाँ पर होती हैं, तो उसके बारे में बताया जा रहा है कि ये किसने बताया कि स्नेक बाइट जो है ये एक सोशियो इकोनॉमिक बर्डन यानी मोर्टेलिटी और मॉर्बिडिटी का एक कारण बन चुका है। एम्स ने, आईसीएमआर ने या नीति आयोग या फिर आईएमए ने। आई होप आपने आंसर दे दिया होगा। तो करेक्ट आंसर है इसका आईसीएमआर ने ये चीज़ जो है वो बताई है। तो बोल रहे हैं कि स्टडी के अनुसार स्नेक जो है वो यहाँ पर लगभग 45,000 लोगों को India में हर साल मारते हैं। 30% जो विक्टिम होते हैं वही हॉस्पिटल पहुँच पाते हैं और उनको मेडिकल ट्रीटमेंट मिल पाता है, अदरवाइज बाकियों की डेथ हो जाती है। ओके, तो वेनमस स्नेक बाइट्स जो है India में 46,900 पर ईयर होती हैं। नेक्स्ट बोला जा रहा है कि एनएसओ के डेटा के अनुसार India GDP growth rate in the first quarter कितना रहेगा। तो आपको अप्रैल से जून तक, आप देखिए ये चीज़ ना हम, हमने अभी अभी आर्टिकल भी डिस्कस किया है, तो अगर आपने वो आर्टिकल को सही से नहीं समझा है दोबारा से एक बार वीडियो को ज़रूर देख लेना। ऑप्शन है 12.3%, 13.5%, 14.7%, 15.2%। जिन्होंने आर्टिकल को अच्छे से सुना है उन्होंने आंसर दे दिया होगा। तो करेक्ट आंसर है 13.5% जो है वो इसके बारे में इन्होंने बताया है, जो कि आरबीआई के प्रोजेक्शन से कम है। आरबीआई ने 16.2% तक बताया था। ओके, तो ये चीज़ है। नेक्स्ट बात करते हैं, which social media platform company has announced a new facility named Circles? Facebook, Twitter, Telegram या फिर इंस्टाग्राम। तो सही जवाब है ट्विटर। तो ट्विटर ने ये जो है वो यहाँ पर चलाया है, इसको नाम दिया है क्या, सर्कल्स। नेक्स्ट बोला जा रहा है what is the name of the national single window source for all assessment related information of educational boards. क्या है इसका नाम, निपुण, स्टार्स, परख या फिर कलाम। तो करेक्ट आंसर है इसका परख। परख का फुल फॉर्म क्या है, performance assessment review analysis knowledge for holistic development. ठीक है, तो ये यहाँ पर निकल के आता है, आप इसको जो है वो ज़रूर देख लेना। Mikhail Gorbachev, who passed away recently, was a former president of which country? I hope ये आंसर सबको आता होगा, क्योंकि मैंने ये भी आर्टिकल को डिटेल में कवर किया था। अगर आप रेगुलर लेक्चर सुनते हैं तो आपके लिए ये आंसर्स देना कोई भी मुश्किल बात नहीं है। तो ऑप्शन है यूक्रेन, रशिया, बेलारूस, बुल्गारिया। तो सही आंसर क्या है, रशिया।
ठीक है, तो 1895, सॉरी, 1985 में इनका जन्म हुआ था और मतलब इसके फॉर्मर ये वो बने गए थे, लीडर बन गए थे 1991 में जो है वो ये आपको देखने को मिले। ओके, नेक्स्ट बोला जा रहा है कि Nuakhai is a traditional festival celebrated in which Indian state? West Bengal, Orissa, Jharkhand या फिर पंजाब। सही आंसर है इसका उड़ीसा। इसका मतलब होता है न्यू फूड, तो हम जब नई फसल वगैरह लगाते हैं तब इसको सेलिब्रेट किया जाता है। नेक्स्ट बोला है Dharamshala where the Tibetan Democracy Day celebrated is is located in which Indian state और यूटी। तो अरुणाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम या फिर मणिपुर। तो करेक्ट आंसर है इसका हिमाचल प्रदेश में है धर्मशाला, जहाँ पर दलाई लामा भी रहते हैं। ठीक है, सेंट्रल तिब्बतन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो यहाँ पर चलता है और Tibetan government in exile in Dharamshala भी यहाँ यहीं पर जो है वो रहती है। ठीक है, और काफ़ी ज़्यादा अच्छा एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन भी है। ठीक है, तो ये सब चीज़ें हैं। नेक्स्ट बोला जा रहा है कि where is the Thai trade expo held in India in 2022? Mumbai, Hyderabad, Mysuru या फिर वाराणसी। तो करेक्ट आंसर है इसका क्या? हैदराबाद। नेक्स्ट बोला जा रहा है कि Jigyasa 2.0 programme which was seen in the news recently associated with which field? Finance, science, tech या स्पोर्ट्स या फिर म्यूजिक। तो करेक्ट आंसर है इसका Science & Tech से ये रिलेटेड है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का लास्ट सवाल कि।